नमस्कार इंडिया न्यूस पर हमारी खास पेशकस चुनाव 2019 में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ हिमन्त कुमार और चलिए शिरू करते हैं आज की हमारी खास पेशकस को तो आपको बता दे कि 2019 के जो लोग सवाच चुनाव है उनकी दस तक अब देखने को मिल रही है सियासत अपने तरीके से आगे बढ़ रही है वहीं कहीं गटबंदन हो रहा है तो कहीं गटबंदन के उमीदें तूटती हुई दिखाई दे रही है नेताओं पर जो बयानदाजी है वुसने सियासत को तेज कर दिया है 2019 का रण काफी दिल्चस प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने शुकरवार को अपने संसदी एक शेतर वारनसी पहुँचकर काशी विश्वनात मंदिर में पूजा आचना किये और काशी विश्वनात करडोर की आधार शीला रखिये पियम मोदी की वारनसी को बड़ी सोगा विश्वनात करीडोर की रखिया आधार शीला पिछली सरकारों पर साधा निशाना कहा कई सालों से भोले बाबा की चिंता किसी ने नहीं की लोगसभा चुनाओं से पहले सौगातों और चुनावी रैलियों का दोर जारी है इसी कड़ी में पियम मोदी के भी तावर तोर दोरे जारी है जहां उन्होंने अपने संसदिय शेत्र वारनसी को विश्वनात करीडोर का तोफ़ा दे डाला पियम मोदी ने वारनसी में श्री काशी विश्वनात मंदिर से कंगा नदी के बीच 40,000 वर मीटर का कोरीडोर तोफ़ा देते हुए कहा कि अब काशी विश्वनात मंदिर परिसर के रूप में जाना जाएगा इसे काशी के पूरे विश्व में एक खलक पहचान बनेगी इतना ही नहीं पियम मोदी ने काशी विश्वनात मंदिर में पूजा आर्चना भी की और काशी विश्वनात कोरीडोर के लिए जमीन देने वालों का अब हर विक्त किया अजिसे आज मुझे भी माता अहिल्यावाई के संकल्प के साथ काशी के लाखों जनों और देश के करोडों स्रधालों को उनकी भावनाओं के साथ आज मुझे खुद को जोड़ने का सवभाग्य मिला है उसका आज शुभारम किया गया है हजारों वर्ष से जिस दिव्यता के अनुभूती कर रहे हैं उसके साथ अब भव्यता का भी रंग रंगे से रंगे जाएगा इस पुनित कारे का सुभारम करने के बाद आप सभी बेहनों के बीच आपके स्रम को नमन करने के लिए मैं आज आपके बीच उपस्तित हो वरानसी दोरे के दोरान पियम मोधी ने पिछली सरकारों पर निशाना सात्ते हुए कहा कि काशी विश्वनात महादेव मंदिर करोणों देश्वासियों की आस्था का स्थर है काशी विश्वनात के परती लोगों की अबाद शद्धा है जिसके वज़े से यहां करोणों लोग आते हैं लेकिन पिछले कई सालों से भोले बाबा की चिंता किसी ने नहीं की सभी ने अपनी अपनी चिंता की अच्छा हुआ कि भोले बाबा ने हमारे भीतर एक चेतना जगाई जिसकी वज़े से चालिस से जादा पुरा तात्विक मंदिर इस पूरे धाम के अंदर से मिले अब मा गंगा को सीधे बाबा भोले नाज से जोड़ दिया गया है अब सद्धालू गंगा इस्तान करके सीधे भोले बाबा की दर्शन करने आ सकेंगे इस दोरां प्रधान मंतری के साथ राजपल, रामनाईक और सियम चोगी ने भी राश्टिया जीविका सम्मेलन में हिसा लिया जहां सम्मेलन में आई स्वेम सहायता समयों की महिलाओं ने प्य-अमोधी के साथ समवाद किया इस दौरान पियम मोदी ने सरकार की उपलब्धियों को किनाते हुए सरकार को महिला सशक्तिकरण के लिए पूरी तरह से समर्पित बताया ब्यूरो रिपोर्ट इंडिया न्यूज तो जलिए अब हम आपको ग्राफिक्स के जरिये दिखाते हैं कि वारनासी सीट के चुनावी समिकरण क्या है सदीक शेतर है 2014 पे पीम मोदी यहां से चुनाव लड़े थे दूसरी नमबर पर आमाद्बी पाठी के अर्विंद केजरिवाल यहां पर रहे थे अर्विंद केजरिवाल वारनासी में लोकसभा चुनाव में 2,9,000 से ज्यादा वोटों से पीछे रहे थे तीसरे इस्तान पर कॉंग्रेस पाती रही थी वारनासी के लोकसभा चुनावों के दुरान बस्पा प्रत्याशी चौथे इस्तान पर रहे तो विजे प्रकाश जाइशवाल को 7,589 वोट यहां से मिले थे तो पिसले बार का यह हिसाब था आपको बता दें कि वारनासी का जो जातिय समीकरन है उसमें मुसल्मान यादव दलित वोट पचास फिस्दी के लगबग है वेश्य ब्रामन मुसलिम भुमिहार और राजपूत वोटों के अधिक्ता है जिनमें यादव पटेल, चोरसिया और दलित और अन्य पिछली जाति के वोटर भी हैं तो रोहनिया, वारनासी, उत्तर वारनासी और तक्षिन वारनासी के अगरम बात करें 2014 में पियेम नरेदर मोदी को कुल 5,80,000 से ज्यादा मत यहां से मिले थे 2014 के चुनाओं में वारनासी से पियेम मोदी ने जीए खासिल की थी तीसरे इस्तान पर कॉंग्रिस का प्रत्याशी रहा चलिए आगे बढ़ेंगे, पियेम मोदी ने गाजियाबाद को हिंडन एर बेस के रूप में बड़ी सुखात दी है कमर्शियल यूज के लिए बने इस एर बेस के साथ साथ पियेम मोदी ने दिलशाद गाडन से शहीद सल निवस अड़ा तक मेट्रो विस्तार कारे का भी लोकारपन किया 9 किलोमेटर से ज़्यादा लंबी मेट्रो लाइन में 1781 करोड से ज़्यादा की लागत आई है पियम मोदी ने दी गाजियाबाद को करोणों की सौगा कई परियोजनाओं का किया लोकारपन और शिलान्यास हिंडन एरपोर्ट टर्विनल का वपी किया लोकारपन परधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने दिल्ली से सटे गाजियाबाद में करीब 32,000 करोण रुपई की योजनाओं की सौगात दी है जिसमें नौर्दन पेरिफेरल रोड, मेट्रो फेस टू, हर्डन एरपोर्ट टर्मिनल, रैपिड रेल शामिल है इन योजनाओं से नकेवल गाजियाबाद के लोगों को फाइदा होगा, बलकि दिल्ली आने वाले लोगों को भी लाब मिलेगा वहीं गाजियाबाद में पीम मोदी ने सिकंदर पूर में बनाए गए हिंडन एरपोर्ट टर्मिनल का भी लोकारपन किया इसके निर्मार में 60 करोण से ज्याज़ा की लागत आई है यहां सी और उसमें कम सीटों वाले बिमानों को शिफ्ट किया ला सकेगा इस दोरान पीम मोदी ने अपने भाशन की सुरुवात करते हुए विफख्ष पर एक के बाद एक सिलसलेवार तरीके से हमला किया आज गाजियाबाद की पहचान तीन सी से होती है पहला सी है कनेक्टिविटी, रेल कनेक्टिविटी, मेट्रो ट्रेंज से हो हवाई कनेक्टिविटी, हिंडन एरपोर्ट से हो या फिर इस्टन पेरिफेरल एक्ष्प्रेस बे के मार्जम से वर्ल्ड क्लास रोड कनेक्टिविटी गाजियाबाद में ट्रांस्पोर्ट का आधुनिक इंफार्क्टिटर विश्चित हो इस भी प्रक्रार का दूसरा सी याने क्लिनलीनेज हाली में रास्त्रिय स्वस्थता सर्विक्षन के रेंकिंग में गाजियाबाद देश में 13 वास्तान पर पहुँच गया है गाजियाबाद में हिंडन एरपोर्ट टर्मिनल के लोकारपट के दौरां पियम मोदी के साथ साथ सियम योगी और राजपाल समेथ कई बड़े नेता मौझूद रहे इस दौरान सियम योगी ने सरकार के उपलब्धियों को गिनाते हुए कहा कि पियम मोदी के नेतर तुमें देश निरंतर प्रगती पर है और पूरी दुनिया आज भारत का लोहा मानती है आदनिया प्रधान वंत्री जी जहां विकास और सुसासन के माध्यम से पुरे देश के अंदर लोकमंगल कारी अभियान को आगे बढ़ा रहे हैं वही साती साथ आतंगवाज के खिलाब लड़ाई लड़ने सर्जिकल स्ट्राइक हो या इर इस्ताइक के माध्यम से आतंगवाज का नेस्तना बूद करने और गाजियाबाद की धरती पर आज आदनिया प्रधान वंत्री जी का अगमन हुआ है मैं गाजियाबाद के आप सभी नागरिक बंदों के उर से अपने सश्री नेता देज के सश्री प्रधान मंत्री आदनिया मोदी जी का हिर्दे से स्वागत करता हो अविनंदन करता हो यहाँ प्यम मोदी दिल्शाद गार्डन से शहीर धल न्यूबस अड़ा तक मेट्रो विस्तार कारिका भी लोकारपन करते नजर आए 9 किलोमीटर से जादा लंबी मेट्रो लाइन में 1781 करोन से जादा की लागत आई है इसका निर्मार DMRC, GDO उत्तरप्रदेश आवाज विकास परिशद और UP और द्योगिक विकास निगम द्वारा संयुक त्रूप से कराए गया है आज दो बड़े और आदूनिक प्रोजेक्स का लोकारपन किया गया थोड़ी देर पहले हिंडन एरबेस से सिविल टर्मिनल का उद्वाडन किया गया अमान्य सेवा के लिए भी एरपोर्ट टर्मिनल बन कर तैयार है मेट्रो को मिली सोकार, दिशाद कारडन से नियो बसड़ा मेट्रो का लोकारपन इस कोरिडोर में 8 स्टेशन है स्टेशनों के ना, शहीद नगर, राजबाग और मेजर मोहिश शर्मा राजिंदर नगर है श्यामपार, मोहन नगर, अर्थला, हड़न रिवर और शहीद स्थल नियू बस अड़ा स्टेशन भी आएंगे इसके अलावा पियम मोदी ने गाजियाबाद में रैबिट ट्रेल का भी शिल अन्यास किया जिसका फाइदा सीधे तौर पर उत्तरप्देश और उत्रखन के लोगों को होगा इसके तहट प्रथम चरण में करीब 82 किलो मीटर लंबा दिल्ली गाजियाबाद मेरट कोरिडोर का निर्मान हो रहा है जिसके अनुमानी तलागत 30,274 करण रुपए है प्यूरो रिपोर्ट, इंडिया न्योज लोकसव चुनाओं की खोशना से पहले पीएम नरेदर मोदी संसदी एक्षेतर वार्नासी के दोरे के बाद कानपूर भी पहुँचे यहाँ पर उन्होंने लखनो मेटर का शुभारम किया और पुलवामा आतंकी हमले के बहाने विपक्ष पर तीखा हमला बोला पीएम मोदी ने कहा कि एक तरफ जहां हमारे जवानों की वीर्ता से हमारा सीना चोड़ा हुआ है तो वहीं दूसरी तरफ घर के भीतर ही कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके बयानों का फाइदा आतंकीयों के सरपरस्थ उठा रहे हैं तो प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी आहां पर पहुंचे थे लखनों मेट्रो का शुभारम किया उन्होंने कहा कि हमारी सरकार ने हर नामुम्किन को मुम्किन कर दिखाया है और आगरा इनकी मेट्रो लाइन का लोखारपा और सिलान्याज भी आज यहीं कानपूर की दर्थी से किया गया है विकास के यह सारे काम उत्तरपदेश के लोगों के जीवन में बहुत बड़े बड़लाव लाने वाले है आख से जादा घरों को बिजली कनेक्शन दे कर लोगों के जीवन से अंधेरा मिटा दिया गया है सरकार द्वारा ये भी सुनिश्चित किया जा रहा है कि किसानों और सामान्य जनों को परियाप्त बिजली मिल पाएं गंगा को साप और स्वक्ष करने के नाम हजारों करेड रुपिये पता नहीं कहां चले गए कौन ले गए पानी में गए कि पोकेट में गए लेकिन भायों भहनों तीजोरी तो खाली हो गई लेकिन मां गंगा की गंदगी में कमी नहीं आई कानपूर में गंगा जी को जो स्थिती थी उसको देखतर लोग अक्षर कहते थे कि स्थिती को बदल पाना नामुम्किन है लेकिन हमारी सरकार ने देश को ये विश्वात दिलाया है कि नामुम्किन भी अब तो मुम्किन है तो 2019 के आम चुनाओं का अगाज हो चुका है सियासी पार्टियां जनता को लुभाने में चुट गई है नेता शहर से लेकर गाउं तक की गलियों की खाक छान रहे हैं तो वहीं आम जनता नेताओं के वादे और कामों को परकरे में लगी है क्योंकि अब फैसला उसे करना है और ऐसे में इस बार का चुनाओी संग्राम काफी दिल्चस्प होगा कैसा है कानपुर दिहाद का सियासी मिज़ाज बीजेपी के गड़ में कितना हुआ विकास अकबरपुर लोकसभा सीट का क्या है हाद आम आत्मी की उमीद पर कितना खरे उत्रे सांसत जी 2019 सामचुनाव का आगाज हो चुका है सियासी पार्टियां जुनता को लुभाने में जुट गई है नेता शेहर से लेकर गाम तक की गलियों की खाग छान रही है तो वहीं कांग्रेस ने कानपुर दिहाद की अकबरपुर लोकसभा सीट में अपना उमीदवार तक घूशत कर दिया है कांग्रेस ने यहाँ पुराने दिगकच नेता राज़राम पाल को अपना उमीदवार बनाया है बात मौजूदा सांसत की करें तो इस वक्त अकबरपुर लोकसभा सीट पर बीजेपी का खब्जा है यहाँ से देवेंदर सिंग भोले सांसत है देवेंदर सिंग भोले यूपी में बीजेपी सरकार में स्वासमंत्री भी रह चुके है इलाखे में देवेंदर सिंग भोले का अच्छा खासा प्रफाव है 2014 के लोकसभा चुनाव के दोरान मोदी लहर में यहाँ बीजेपी को बड़ी जीत मिली थी कानपुर देहाद में चार विधान सभा सीट आती है इस समय सभी विधान सभा सीट पर बीजेपी का कबजा है मौजूदा सांसत का दावा है कि पिछले 5 सालों में कानपुर देहाद का तेजी से विकास हुआ है कई बड़ी ओचनाएं इस समय कानपुर देहाद में चल रही है बावजूद इसके इस बार की लोगसभा चुनाव में यहां विकास, महिला सुरक्षा, रोजगार और महगाई एहम मुद्दे होंगे इस जिले से दो-दो नेशनल हाइवे होकर गुजरते हैं एक लक्रों से कानपुर देहाद होते हुए दिल्ली को जाता है और दूसरा कानपुर देहाद से होते हुए छासी जाता है पावजूद इसके जिले के लोगों की माने तो उन्हें अभी तक ऐसा विकास नहीं हुआ जैसा होना चाहिए कानपुर देहाद की अकपरपुर लोकसभा सीर्ट से लगी इटावा, करनोच और कानपुर नगर की ये तीनों महत्पूर सीटे है इत्यास के पन्नों में अपना नाम दर्च करा चुका कानपुर देहाद का ये जिला लोगों की जुबान पर अब बना रहता है तो कानपुर देहाद में अकपरपुर लोकसभा सीट आती है और यहां से मुझवदा सांसद बीजेपी के देवेंदर सिंग भोले है बीजेपी के कदावर नेता देवेंदर सिंग भोले का दावा है कि उन्होंने एक शेतर में काफी काम किया है इंडिया न्यूस के हमरे समवाद आता सूरज सिंग ने सांसर देवेंदर सिंग भूले से खास बात चीत की है उसे आप देखिए सबका साथ और सबका विकार मानि प्रधान मंतिजी का सपना था और देश को जुकने नहीं दूगा देश को तूटने नहीं दूगा ये दूसरा 26 मई को सफ़त लेने के बाद पहले उद्बोधन में उन्होंने देश वास्तियों को भरुसा दिया था कि गरीबों की किसानों की मजदूरों की कमजोर लोगों की सरकार है और उनकी नुमान्दिगे करने के लिए प्रधान सेवक के रूप में मानि प्रधान जी और उनकी सारी टीम सारी लोग काम करेंगे जरुवत प्रधने पर हमारे जो विपक्ष में लोग खड़े अगर विकास के मामले में हमको को कोई सुझाओ देना चाहते हैं तो उनका सुझाओ भी मान करके विकास के मार को आगे बढ़ाने का रास्ता सुलब करेंगे और 2019 में हम रिपोर्ट कार्ट प्रस्तुत करेंगे आज पूरे छेत में हमारी लोग सवा छेत के अंतरगत कोई भी गाउं कोई भी कस्वा कोई भी मजरा बाकी नहीं है जहां दीन जाल उपादा योजना के तहत और आईपीडियस के तहत पूरे तरीके से गाउं स्तंत्त ना हो तो अभाग योजना का लक्ष कहीं का दुक्तागर घर रह गए हैं उनको भी हम लोगी कत्तिस माज तक पूरा कर देंगे आपको सरकारी आंकलों में विकास कराया है यह तो सामने दिखाई पड़ता होगा गाउं ना आने की बात अगर कहीं है तो मैं अकेला नहीं गया हूं जब भी मैं गया हूं तो बाकाइदा हमने अपने कारेले से जिला दिकारी के हाँ हमारा पत कानपूर नगर में भी और कानपूर दिहाद का भी जो हमारे गाउं हैं मैंने उनको सुचना बेजी है और संबंदित बिवाओं को आदिकारी कर सकते हैं और एक सांसत के लिए आपने नागनात और सापनात को देखा है आपको दो जून पंचानमी की घटना याद है आज हमारे स्त्रदे ब्रम्दत दुवेदी नहीं रहे जिन्हों ने बस्पा की नेत्री के जान और उनकी इज्जत को बचाने का काम किया था यह नापाक गठवंद्यन के लूट के माल के बटवारे का जगड़ा है परिवार का जगड़ा है और इसलिए यह आप उनका नापाक गठवंद्यन उसी तरीके सो रहा है कि पूरे देश के लोग महा गठवंद्यन मना करके के वल देश में भारती जंता पार्टि और NDA की सरक कार को रोकना चाहते हैं रोकना इसलिए चाहते हैं कि आज देश में एक प्रहानमंती यह कहते थे कि दिल्ली से चलने वाला पैसा पंद्रार रुपए गाउं में लगता है और इसलिए लोगों को डारेक्ट बेनिफिसरीज को उनके खाते में पैसा हर योजना का ट्रांसपर हो रहा है लोगों को बीच में पैसा खाने का मौका नहीं लग रहा है इसलिए ये सारे लोग मिल करके भारती जंता पार्टी की सरकार को सर्दे मोदी जी को रोकना चाहते हैं लेकिन देश के आवाम ने ये तै कर दिया है आपने देखा होगा को नहीं ला पाए पाकिस्तान से हमारे प्रानवंती जी ने 48 गंटे के अंदर पाकिस्तान के प्रानवंती से बात नहीं की और उनको मजबूर कर दिया है उन्हों अभिनंदन को ने वापस करना पड़ा बिलकुल साफ तोर पर यह थे अकबर पुर लोग सभा सांसद देवे प्रदान मंत्री बंद्ने में कान पुर्द्यासर सूरा सिंग इंडिया न्यूज उत्तप्रदीश करना शुरू का दिया है एक तरफ जहां सियासी पार्टियां संभावित नामों पर चर्चा करने में लगी है तो वहीं कॉंग्रेस सबसे आगे निकल गई है लोगसबा चुनाव 2019 के लिए कॉंग्रेस ने उत्रप्रदेश के 11 और गुजराद के 4 सीटों पर उमिद्वारों के नामों का एलान कर दिया है चुनाव आयोग ने भले ही अभी तारीखों का एलान ना किया हूँ लेकिन सियासी पार्टियों ने अपने उमिद्वारों की तलाश करना शुरू कर दिया है एक तरफ जहां सियासी पार्टियों संभावित नामों पर चर्चा में लगी हैं तो वहीं कॉंग्रेस सबसे आगे निकल गई है लोगसबा चुनाव 2019 के लिए कॉंग्रेस ने उत्तर प्रदेश की 11 और कुछराद की 4 सीटों पर उम्मीद्वारों का एलान कर दिया है कॉंग्रेस अधक्ष राहूल गांधी अमेठी और यूपिय अधक्ष सोनिय गांधी राय बरेली से चुनाव रड़ेंगी सपा बसपा गटबंदन ने सोनिय और राहूल की सीटों पर उम्मीद्वार नहीं उतारने का फैसला लिया है अलकि कॉंग्रेस ने बतायू से सलीम स्चेरवानी को टिकट दिया है यहां से अभी सबा दक्ष अकलेश यादब के भाई धरबेंद्र यादब सांसत है प्रयंका गांधी को पूरवी उत्तरप्रदेश की कमान सोंपे जाने के बाद से कयास लगाय जा रहे थे कि यह सोनिय गांधी की जगह राई बरेली से चुनाब लड़ सकती है लिस्ट में सोनिय गांधी का नाम होने से सभी अचकलों पर विराम लग गया है राई बरेली से लगातार तीन बार से सोनिय गांधी सांसत है राई बरेली कॉंग्रेस का सबसे मजबूत इला है नौ कॉंग्रेस ने चार बीजेपी और सपा ने दो सीट पर जीत हासिल की थी। कॉंग्रेस की पहली लिस्ट जारी होने के बाद एक बार फिर यूपी के सियासी गट जोड की हवा चलने लगी है। यही बज़े है कि आज प्रियंका गांधी का यूपी दोरा रद कर दिया गया। ऐसे में अब सभी को इंतजार है कि आखर यूपी में कॉंग्रेस की साधार पर गट बंदन करेगी और उसके खाति में कितनी सीट आएंगी। प्यॉरर रिपोर्ट एंडिया न्यूज तो चलिए आप देखते हैं कि लोगसवा चुनाव 2019 में यूपी में कॉंग्रेस की पहली लिस्ट को लेकर के कौन से वो नाम है जो तैय किये गए हैं तो सोनिया गांधी राइबरेली से घोशित की गई है यूपी में कॉंग्रेस की पहली लिस्ट जारी हो गई है राहुल गांधी अमेटी से चुनाव लड़ेंगे सहरनपूर के अगर हम बात करें तो इमरान मसूद का नाम कॉंग्रेस पार्टी की ओर से एलान किया गया है सलीम इकबाल शेरवानी को बदाईू से टिकेट दिया गया है जिसका एलान कर दिया गया है तो साथी साथ दोरहराश सीट से जितिक प्रसाद कॉंग्रेस पार्टी के उमेदवार हो गया है अनो टंडन उननाव से चुनाव लड़ेंगी कॉंग्रेस पार्टी की ओर से तो सल्मान खुर्शित को फरुखाबाद से टिकेट दिया गया है अकबरपु से राजाराम पाल को अमीदवार बनाया गया है तो ब्रिजला खाबरी को जालोन की सुरक्षित सीट से उतारा गया है तो फैजाबाद से निर्मल खत्री का नाम फाइनल किया गया है आरपियन सिंग कुशी नगर से टिकेट दिया गया है कॉंग्रेस पार्टी के ओर से और अगर अब हम आगे बढ़ते हैं और राम जन्भूमी बाबरी मज़ित के मामले को लेकर सुप्रीम कोट ने शुक्रवार को बड़ा फैसला सुनाया पिसले कई दश्कों से चल रहे इस मामले का विवाद अब मध्यस्ता से सुलजेगा मंदिर पक्ष और मज़िद पक्ष से मिले सुझाओं के बाद सुप्रीम कोट ने मध्यस्तू के नाम तै कर दी हैं जिने दो महिने के अंदर सभी पक्षों से बाचीत करनी होगी और इसके बाद ये पैनल अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोट को देगा मध्यस्तू के पैनल में आध्यात्मी गुरू श्रीश्री रविशंकर सुप्रीम कोट के रिटार्ट जिस्टिस एब्राइम खलिफ ला सीनियर वकिल श्रीराम पंचू शामिल है इस पैनल को एक हफ़ते के भीतर अपनी सुनवाई शुरू करनी होगी है लेकिन तारीख नहीं बताएंगे फिलहार अब राजनीतिक पार्टियां तारीख बताएं या ना बताएं लेकिन मानेनी उचितम न्यायलों को कुछ और ही मन्जूर था तभी तो उन्होंने इसे राजनीतिक पार्टियों से दूर कर आपसी सुला से सुलजाने की बात कह दी अब देखना यह होगा कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से जनता कितनी प्रभावित होती है रिटायर्ट जस्टिस इब्राहिम खलिफुल्ला शिरीश्रीर रविशंकर प्रशाद वरिस्ट वकील स्रीराम पंचु यह वो तीन नाम है जिने सुप्रीम कोर्ट ने तै किया है यानि अम मंदिर या मस्जित का निर्माण इनी तीनों के इर्दिगर्द घूमने वाला है क्योंकि कोर्ट ने मध्यस्ता के लिए यही तीन नाम सुझाए है लोग कई बार कई तरह से मध्यस्ता का प्रस्ताओ कर चुके है कॉंग्रेस पार्टी ने हमेशा यह कहा है कि इस पर जो ने अले का फैसला हो वो दोनों पक्ष माने और अगर ने अले का फैसले के पहले कोई बातचीत से कोई चीचत है हो सकती है तो कॉंग्रेस उसकी पसदर है सरोच चिनले ने लगबग आज वही बात की जो कॉंग्रेस कहती रही है कि पहले मध्यस्ता की कोशिश कर लो और जब मध्यस्ता ना हो सके तो अब फिर अदालत अपने फैसला है बात अगर जस्टीस इप्राहिम खलिफुल्ला की करे तो इन्हें तीन सदस्य टीम का कप्तान घुशित किया गया है और शिरी श्री रविशंकर प्रसाद और श्री राम पंचु इनका साथ देंग लेकिन मध्यस्ता की ये पूरी प्रक्रिया गोपनिय रखी जाएगी और अगले चार हपते में मामले की प्रगती की रिपोर्ट भी सौपनी होगी इतना ही नहीं पूरी प्रक्रिया में मीडिया का रोल भी कही न कहीं नदारत दिख रहा है क्योंकि इस पूरे मामले को मीडिया से दूर रखने की बात भी कही गई है सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक मद्यस्ता के लिए बाचीत फैजाबाद में होगी वहीस से पहले बुधवार को ही सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पर फैसला सुरक्षित रख लिया था कि अध्यभिवाद को मद्यस्ता के लिए प्रधान न्यायधीश रंजन गोगोई की अधिस्ता वाली पांस सदस्य समविधान पीट ने बुद्वार को इस मुद्दे पर विभिन पक्षों को सुना था पीट ने कहा था किस विवाद को मध्यस्ता के लिए सौपने या नहीं सौपने के बारे में बाद में आदेश दिया जाएगा इंडिया लियूस के लिए प्यूरो रिपोर्ट पजलिए इसी के साथ ही अमारे इस खास पेशकरस में फिलाल इतना ही नमस्कार